So I can learn how to love.
Episode की स्टार्टिंग में हम लिंगडोंग को देखते हैं जो कि एक खुफिया कमरे में आ चुका था। उसको नहीं पता था ये कमरा यहाँ पर कैसे आया, पर उसे कुछ आवाज़ें सुनाई देती है तो अपनी पावर्स की तरफ नोटिस करता है। तभी उसकी पावर में से एक पेट बाहर आता है। लिंगडोंग को लगता है कि वो एक बोलने वाला बेकार सा जानवर है, उसको मारता है। तब हमें दिखाया जाता है कि लिंगडोंग अपनी पावर्स को अपने अंदर ले लेता है, जिस कारण वो बहुत ज़्यादा खुश होता है। फिर हमें दिखाया जाता है बाहर का सीन, जहाँ पर कि उसकी बहन भागते हुए जा रही थी। इसका मतलब कोई बड़ी प्रॉब्लम है। तभी वो उस लड़की को रोकने के लिए कहते हैं और कहते हैं तुम यहाँ नहीं आ सकती हो। तो उसका पेट उसमें भड़क जाता है, जिस कारण वो सब डर जाते हैं। क्वीन टान कहती है कि मुझे अपने भाई लिंगडोंग के पास जाना है। दस दिन पहले उसने टावर बैटल में पार्टिसिपेट भी करा था और हमारी फैमिली मुसीबत में है, मुझे उसको जल्दी से जल्दी बुलाना है। तभी वहाँ के लोग मान जाते हैं और उसको अपने साथ आने के लिए कहते हैं। तब हमें टावर के बाहर का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर कि मास्टर यान और जियायो उसका वेट कर रही थी। तब जियायो कहती है कि मास्टर देखो लिंगडोंग नीचे आ रहा है। तब मास्टर यान और जियायो लिंगडोंग को थैंक यू कहते हैं और कहते हैं कि हमारी सिटी को जिताने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तब लिंगडोंग कहता है कि नहीं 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 मास्टर, ये तो मेरा फ़र्ज़ था हमारी सिटी को जिताने का, और आपको पता है मैंने र्यून टावर से बहुत सारी इम्प्रूवमेंट गेट भी कर ली है। तब मास्टर यान हंसते हैं और कहते हैं ये तो बहुत ज़्यादा आश्चर्य की बात है, सौ साल से उस हाइडन रूम में अभी तक कोई भी नहीं गया, पर तुमने कर दिखाया। तब जियायो कहती कि मैं कुछ कहना चाहती हूँ, तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद हमारी सिटी को जिताने के लिए। तब लिंगडोंग हंसता है और कहता है कि तुम्हें औरों पर विश्वास करना चाहिए, यही बहुत होता है। तभी लिंगडोंग की सिस्टर वहाँ पर भागते भागते आती है। तब लिंगडोंग क्वीन टान से पूछता है कि क्या हुआ। तब क्वीन टान बताती है किसी ग्रुप ने हमारी फैमिली पर अटैक कर चुका है और फादर और ग्रैंडपा बहुत ज़्यादा इंजर्ड है। तब लिंगडोंग कहता है कि क्वीन टान चिंता मत करो, हम उनको ज़रूर हरा देंगे। क्वीन टान कहती है कि अब हमें क्या करना है, तो लिंगडोंग कहता है चलो मेरे साथ घर। तब मास्टर यान जियायो से कहते हैं चलो हमें भी चलना चाहिए। तब हमें लिंगडोंग के घर में दिखाया जाता है, जहाँ पर कि वो उसके फादर को बहुत ज़्यादा मारते हैं। तब वो उसके ग्रैंडफादर से बोलते हैं कि मैं एक और बार लास्ट बार पूछ रहा हूँ कि वो स्टोन माइन कहाँ पर रखी है, तुम मुझे उसे दोगे या फिर नहीं, जल्दी बताओ। तब लिंगडोंग के फादर कहते हैं कि स्टोन माइन हमारी आखिरी उम्मीद है। तब ग्रैंडफादर कहते हैं कि रुक जाओ, मैं तुम्हें उसे दे दूंगा। तब वो आदमी कहता है कि अगर तुमने मुझे उसे दे दिया तो मैं तुम्हारे बेटे को छोड़ दूंगा। तब ग्रैंडफादर कहते हैं कि मैं तुम्हें इसे दे दूंगा, पर तुम्हें प्रॉमिस करना पड़ेगा कि तुम इसके बाद अपने ही लोगों को यहाँ से लेके चले जाओगे। तब वो कहता है कि ठीक है। तब ग्रैंडफादर कहते हैं गुयान अब तो मेरे बेटे को छोड़ दो, मैंने तुम्हें इसे दे चुका है और अपने लोगों को यहाँ से लेके चले जाओ। तब ग्युयान कहता है कि मैं इतनी आसानी से तो नहीं जाने वाला हूँ। तभी वो अपनी तलवार ऊपर करता है और उसके फादर का हेड काटने ही वाला होता है।
तभी वहाँ पर लिंगडोंग भी आ जाता है और अपने फादर की जान बचा लेता है। तब लिंगडोंग गुयान पर अपनी नाइफ से अटैक करता है और लिंगडोंग उसके सामने आ जाता है। लिंगडोंग अपने फादर से पूछता है कि आप ठीक तो हो ना? तब उसके फादर कहते हैं कि मैं ठीक हूँ। गुयान उससे कहता है कि ये कौन है? तब लिंगडोंग बताता है कि मैं इस फैमिली का बेटा हूँ, लिंगडोंग। तुम तो वही बच्चे हो ना जिसने उस रात को हमारे लोगों को मारा था। और फिर हमें उस रात का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर कि लिंगडोंग अपने लोगों की जान बचाता है और उनके लोगों को मार डालता है। तब ग्रैंडफादर कहते हैं कि लिंगडोंग ये गुयान है। तभी गुयान लिंगडोंग से कहता है कि मुझे तो नहीं लगता कि ये मेरे से लड़ भी पाएगा। तब लिंगडोंग ग्रैंडफादर से कहता है कि आप फादर को प्रोटेक्ट करो। तब लिंगडोंग और गुयान के बीच में फ़ाइट होने लगती है और आपको तो पता ही होगा कि इस फाइट में भी कौन जीतने वाला है। गुयान के पास घोस्ट पावर्स थी, इसलिए उसकी तरह बहुत सारी घोस्ट उस पर अटैक करते हैं। और फिर हमें दिखाया जाता है कि लिंगडोंग अपनी लेज़र से उस पर अटैक कर देता है, जिस कारण वो मारा जाता है और उसकी बॉडी भी दिखाई नहीं देती क्योंकि वो गायब हो चुका था। ये सब देख के उनके लोग बहुत ज़्यादा हैरान हो जाते हैं और वहाँ से भागने लगते हैं। और तभी वहाँ पर मास्टर यान और जियायो भी आ जाते हैं। मास्टर यान बताते हैं कि आपके बेटे ने इस सिटी को जीत चुका है और अब उसके पास और भी ज़्यादा पावर्स आ चुकी है। तभी वहाँ के लोग बहुत खुश होते हैं और लिंगडोंग को उछालने लगते हैं। तभी अगले सीन में हमें दिखाया जाता है कि लिंगडोंग और लोगों को भी प्रैक्टिस दे रहा है, क्योंकि जब वो वहाँ पर ना रहे तो वो उसकी फैमिली की रक्षा कर सके। तब हमें रात का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर कि लिंगडोंग अपनी पावर्स को कंट्रोल कर रहा होता है, पर वो कहता है कि वैसे तो बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट है, पर मुझे कुछ महीने लगेंगे इसको सीखने में, उसके बाद मेरी मेंटल स्ट्रेंथ पावर और भी ज़्यादा हो जाएगी।
So I can learn how to love.